Erra. Teng. Ha kae? Leng kgantele. Hey, kana e ntsheko mo tirong. Ke a tšhaisa then ke tla bua le lona. O tsamaya kae? Ka dikoloi efe? Ehe, nnyaa ona mathata utlwa. Ke tla kopana, ke tla kopana le lona. Go sharp sharp. Sharp, bye. Le hello, eh, sharp. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? जी हाँ, मेरा नाम जॉर्ज है और मैं आपसे बात कर रहा हूँ यहाँ एक देश, अफ्रीका का एक देश, Botswana. साउथ अफ्रीका के जस्ट बगल में है। चारों तरफ़ से घिरा हुआ है। इस एक तरफ़ साउथ अफ्रीका, एक तरफ़ जिम्बाब्वे और एक तरफ़ नामीबिया और अलग तरफ़ ज़ाम्बिया। तो इन चारों देशों के बीच में है हम यहाँ पे निवास करते हैं। मैं भी हिंदुस्तान से ही हूँ, साउथ इंडिया से हूँ और 25 साल से मैं इस देश का निवासी हूँ और मेरे बीवी बच्चे भी यहीं के हैं। तो मेरे कई दोस्त हैं यहाँ पे Botswana में जो हिंदुस्तान से आए हुए हैं। मगर अफसोस की बात यह है कि कई साल, कई कई लोग तो 25-30 साल के ऊपर भी यहीं हो गए, लेकिन आज तक उनको यहाँ की भाषा नहीं आती है। ग्रीटिंग्स के सिवा हाल चाल पूछे, कैसे हो आप, क्या है, वाट वाट वाट, ख़त्म। उसके सिवा उन्हें कुछ नहीं आता। तो और भी कई लोग हैं जो Botswana आना चाहते हैं क्योंकि एक बहुत ही अच्छा टूरिज़्म प्लेस है ये, वाइल्ड लाइफ के हिसाब से। तो जब यहाँ पे आते हैं, कुछ अपना बिज़नेस धंधा लगाने के लिए आते हैं, उसके बाद जब उनको भाषा नहीं आती है, जब यहाँ की भाषा उनको समझ में नहीं आती, बोलना चलना नहीं आता, तो बहुत मुश्किल होती है काम करवाने, लोगों से काम करवाने में और ख़ुद भी काम करने में। तो क्यों ना ये भाषा सीखी जाए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ की ग्रीटिंग्स जो है, जैसे हम नमस्ते कहते हैं अपने हिंदुस्तान में, तो यहाँ पे होता है दुमेलांग। दुमेलांग।
N G आंग सो डुमेलांग कहते हैं। तो अब यहाँ के लोगों को अगर डुमेला कहते हैं तो वो कहेगा लिकाय। वो एक, जैसे हम एक ही एज मेट के हैं तो बोलेगा लिकाय। तो अगर वही बड़े लोग हैं, थोड़े सीनियर्स हैं, अगर हम आपको उनसे कहेंगे डुमेला रा, क्योंकि रा मतलब होते हैं पुरुष। दो तीन चार लोग अगर वहाँ बैठे हुए हैं वो पुरुष है। तो अगर एक पुरुष है तो उनको रा बोलते हैं और बहुत सारे पुरुष हैं वहाँ पे तो उनको रे कहते हैं। सो सबसे पहले शुरू करते हैं डुमेला। वन से से डुमेला। तो अगर कोई सीनियर व्यक्ति है उनको कहेंगे उत्सुही ले यांग, उत्सुही ले यांग। थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होगी आपको शुरू में ये शब्द यूज़ करने में, उत्सुही ले यांग। तो वो कहेगा आपसे कि चुखीले, कि चुहीले सिंते। इसका मतलब होता है आप कैसे हैं। तो वो आपसे कहेगा कि हाँ मैं सही हूँ, आप कैसे हो। सो उसी अगर हम एक ही है एज मेट के हैं या फिर अपने बराबरी के लोग हैं, उनसे यही कहेंगे एज के हिसाब से, तो हम ये कहेंगे दुमेला, तो बोलेगा लिखाए, बोलेगा रितेई, री तेंग, री तेंग। और ये भी कह सकते हैं उतेंग। फिर आप पूछोगे कि आप कैसे हो, उतेंग, तो वो बोलेगा कि तेंग। तो ये है यहाँ साउथ अफ्रीका Botswana की लैंग्वेज है। और फिर आप लाइक एक उदाहरण के तौर पे आप एयरपोर्ट से उतरे, आपका सब बैग वगैरह चेकअप हो गया, और अगर आपने ये भाषाएँ आपने इस्तेमाल की तो वो बहुत खुश हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा उनको खुशी होती है यहाँ के लोगों को अगर आप उनकी भाषा बात करते हैं तो। उसके बाद आप गेट से बाहर निकलोगे एयरपोर्ट से, कोई टैक्सी या फिर आपको जिस तरह में जाना है उनसे उन, वो भी आपको कहेगा डुमेला ताते। ताते मीन्स अगर आप थोड़े एल्डर एज के हो तो वो कहेगा ताते, इन ताते, N T A T E, इन ताते, डुमेला ताते। तो आप कहेंगे डुमेला रा। उसके बाद वो कहे, वो आपको पूछेगा कि वाकाई, ओचा गाय वाकाई, मीन्स आप कहाँ से आ रहे हो, आप कहाँ जाओगे। ओचा गाय वाकाई। तो आप कहोगे कि चाको इंडिया, मैं हिंदुस्तान से आया हूँ।
और यहाँ मुझे कोई जगह में जानी है, जैसे मेन मॉल में जानी है या फिर एयरपोर्ट जंक्शन में जानी है। तो आप कहोगे क्या को o tswa ko India, क्या को एयरपोर्ट जंक्शन वो बोलेगा शार्प, वो बोलेगा ठीक है शार्प शार्प। आप पूछोगे कि वो गाई कितना कितना चार्ज करते हो आप, तो आप पूछोगे कि वो गाई, वो कहेगा थर्टी पुला फोर्टी पुला, जो भी उनकी जो चार्जेस होते हैं। तो आप कहोगे आ या तूर, आप कहोगे हे बहुत महँगी है भाई, बहुत महँगे लगा रहे हो आप। तो आप कहोगे आ या तूर, तो वो कहेगा हाय तूरे, मीन्स ये महँगा कुछ नहीं है, छना है। बोलेगा ये तो यही प्राइस है अभी हमारा। तो आप कहोगे अरे, तो आप कहोगे अरे मीन्स चलिए चलते हैं। तो आप बैठोगे, तो आपको बैठने के लिए भी वो ये कहेगा उन्ना बस, मैंने वो कहेगा कि आप सीट में बैठिए, उन्ना बस। आपको बैठने के बाद आप जाओगे, आपको लेके जाएगा, तो उसके बाद आपको लेके जाएँगे लॉज में। लॉज में जाने के बाद आप उतरेंगे। उतरने के लिए बारे उतरने के लिए आप कहोगे कि यहाँ पे मुझे उतरना है। जैसे आपने देखा कि ये लॉज का एक बोर्ड है, यहाँ पे मुझे उतरना है, लाइक सिटी लॉज। तो आप कहोगे कि बता फॉलो kwano, कि मुझे यहाँ पे रुकना है, मुझे यहीं पे उतरना है। कि बता फलोहा kwano, kwano यहीं पे, फलोहा उतरना, के बाता मैं यहाँ पे, मुझे यहाँ पे उतरना है। कि बता फलोगा kwano। वो कहेगा हे हे एर्रा, वो कहेगा अच्छा ठीक है ठीक है। आपको उतरने के बाद वो पैसे आप देंगे उसे, फिर वो कहेगा तांगी, इट्स, वो एक होता है थैंक यू, आप जैसे धन्यवाद कहते हैं हम लोग, वो कहेगा तांकी, तो आपको भी कहे तांकी। अब उसके बाद आप लॉज में जाओगे और लॉज में रिसेप्शन, वहाँ पे भी आपको सेम प्रोसीजर, मेला माँ मेला रा जो भी है, अगर वो पुरुष है और महिला है तो मेला रा मेला माँ।
तो आप कहोगे कि ke bookile room kwano, कि हमने यहाँ पे एक रूम, मैंने यहाँ पे एक रूम बुक किया हुआ है। तो वो पूछेगी maina a hao ke mang, maina maina ya hao। हमारे हिंदुस्तान में तो मैना एक एक चिड़िया का नाम होता है, यहाँ पे माइना मीन्स आपका नाम। तो आप वो माइना माने एक से ज़्यादा लोगों के माइना। अगर एक आदमी है तो बोलेंगे लीना लाहाओ के माँ, लीना लाहाओ के माँ माने आपका नाम क्या है। तो आप कहोगे कि भाई मैं सो एंड सो हूँ, ये है मेरा नाम है। अरे ए हे ताकि चेक, तो वो कहेगी कि ओके मैं चेक करती हूँ। चेक करने के बाद आपको रूम के चाबी दे देंगे, आप रूम में जाओगे। और रूम में जाने के पहले भी thank you वो यहाँ का एक जो जो इज्जत है, जो बहुत ही इज्जत देते हैं आपको, और वो इज्जत लेना भी पसंद करते हैं। तो वो एक इज्जत एक मैनर्स होता है, जैसे मैनर्स उसको हम यहाँ की भाषा में कहते हैं मैत्सेओ। तो वो भी आपको बहुत ही अप्रिशिएट करेंगे और कहेंगे कि मोथु नाले मैत्सेओ, बोलेगा हाँ ये व्यक्ति बहुत ही सज्जन व्यक्ति है, बहुत प्यार से हमसे बात किया उसने। तो बस आज इतना ही ख़त्म करते हैं। अगला एपिसोड में आपसे फिर से मिलेंगे। आप मेरे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। Good night.